In this video we will discuss about Taenia saginata and Taenia solium. तो आइए सबसे पहले देखते हैं टीनिया सेजिनाटा के बारे में, जिसको बीफ टेपवर्म भी कहते हैं। सबसे पहले देखें डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन ये पूरी वर्ल्ड वाइड में है, सारी दुनिया में पाया जाता है, जहाँ जहाँ पर कैटल ग्रुप के प्राणियों को खाया जाता है। ह्यूमन इन्फेक्शन लाइफ साइकिल के बारे में देखते हैं। Human infection with the adult worm is initiated by ingestion of raw or improperly cooked beef containing insist, encysted larva of Taenia saginata. मनुष्य में यह संक्रमण टीनिया सेजिनाटा के लार्वा से युक्त जो है कैटल ग्रुप के प्राणी जैसे कि गाय भैंस के अधपके मांस को खाने के कारण फैलता है। The larva invaginates in the small intestine and attach with the suckers to the mucosa. यह लार्वा ह्यूमन बॉडी के अंदर जाकर छोटी आंत की म्यूकोसा से inner layer of small intestine में अपनी सकर्स के माध्यम से अटैच हो जाते हैं या चिपक जाते हैं। It mature in five to twelve weeks और यह परिपक्व होकर तकरीबन 25 मीटर तक हो जाते हैं। The gravid segment pass out in the faeces which when consumed by cattle. अब इस संक्रमित मनुष्य के आंतों में पाया जाने वाला जो ये जो बीफ टेपवर्म है उसके जो लास्ट पार्ट है यानी कि सेगमेंट्स जो हैं वो लगातार टूटते हुए रहते हैं और फीसेस के माध्यम से बाहर निकलते हैं स्टूल के साथ। अगर ये व्यक्ति बाहर डेफिकेट करने जाता है कहीं मैदान में, तब जो है घास के जरिए से घास को चरने वाले जितने भी जानवर हैं वो भी इस सेगमेंट को खाकर संक्रमित हो जाते हैं। इस तरह से फिर से ये सेगमेंट जो है कहीं ना कहीं से जो है कैटल ग्रुप के प्राणियों में फिर से चला जाता है और उनके मांसपेशियों तक पहुंच जाता है और फिर से कोई कैटल संक्रमित होकर और जब इसका कभी improper cooked beef containing improper cooked या अंडर कुक्ड मांस खाता है कोई व्यक्ति तो वो भी बीमार पड़ जाता है। इसके बाद इस लाइफ इसकी लाइफ साइकिल को हम कुछ इस प्रकार से भी देख सकते हैं। Oncospheres develop into cysticerci in muscles. हम जानते हैं कि कैटल ग्रुप में जो ये बीफ टेपवर्म है टीनिया सेजिनाटा है, ऑन्कोस्फेयर्स के रूप में रहता है।
जिसको हम सिस्टिसर्काई कहते हैं। जब इस मसल्स के बीच में पाए जाने वाले सिस्टिसर्काई को ये मनुष्य खाता है, तब जो है ये सिस्टिसर्काई मनुष्य के आंतों में चले जाते हैं। आंतों में जाने के बाद ये सिस्टिसर्काई लार्वा के रूप में जो है अपने सकर्स के माध्यम से म्यूकोसा में अटैच हो जाते हैं। म्यूकोसा में अटैच होने के बाद इनकी लंबाई लगातार बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है और ये 25 मीटर तक लंबे हो जाते हैं। इसमें आप देखिए इस पिक्चर में, इसके बारे में डिटेल मॉर्फोलॉजी हम आगे और समझेंगे। यहाँ पर सबसे पहले इसका हेड है, नेक है, उसके बाद इसका जो है मैच्योर सेगमेंट आते हैं और उसके बाद लास्ट वाला इसका भाग जो है वो ग्रेविड सेगमेंट कहलाता है, जिसमें बहुत सारे एग्स मौजूद होते हैं, जिसको प्रोग्लोटिड्स भी कहा जाता है। जब ये मनुष्य जो है बाहर डेफिकेट करने जाता है, तब ये सेगमेंट जो है उसके स्टूल के साथ बाहर निकलते हैं और ये तकरीबन घास में या जंगली पौधों के बीच में ये सेगमेंट्स कई महीनों तक जो है सरवाइव कर जाते हैं। अब घास को चरने के दौरान जब कोई कैटल ग्रुप का प्राणी जो है घास को चर रहा होता है, तब ये सेगमेंट को वो निगल लेता है, जिसके कारण फिर ये सेगमेंट्स के अंदर पाए जाने वाले जो प्रोग्लोटिस प्रोग्लोटिस हैं वो क्या हो जाते हैं, इसके इंटेस्टाइन में जाते हैं। इंटेस्टाइन में जाने के बाद वो ब्लड के माध्यम से मसल्स में चले जाते हैं। तब ये काऊ या कैटल ग्रुप का कोई भी प्राणी इन्फेक्टेड हो जाता है। अब जब फिर से इस कैटल ग्रुप के प्राणी का अधपका मांस खाया जाता है, तब जो है कोई मनुष्य फिर से संक्रमित हो जाता है। मॉर्फोलॉजी एडल्ट वर्म, आइए देखते हैं एडल्ट वर्म की मॉर्फोलॉजी। The pyriform scolex, आप देख सकते हैं कि इसका स्कोलेक्स यानी कि मुहाना या सिर पायरीफॉर्म शेप का होता है, पिरामिड शेप का होता है, ऊपर चौड़ा और नीचे सकरा होता है। ये है, ये पायरीफॉर्म का जो इसका स्कोलेक्स है, इसकी परिधि एक से दो मिलीमीटर की होती है। इसकी परिधि एक से दो मिलीमीटर की होती है। And has four prominent hemispherical suckers, और इसमें जो है हमको चार सकर्स देखने को मिलते हैं, परंतु इन इस सकर्स के बीच में कोई हुक्स नहीं पाया जाता। एक खासियत बात यह है इसमें, हम जब ये है Taenia saginata, जब हम Taenia solium पढ़ेंगे तो हमको वो हुक्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं आप सिर्फ चार सकर्स मौजूद हैं सिर्फ, और उसके बाद इसके बीच में हुक्स नहीं मौजूद हैं। The mature worm can be as long as 25 metre. कोई mature adult worm Taenia saginata तकरीबन 25 मीटर लंबा हो सकता है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक सेगमेंट का पिक्चर है। यहाँ पर राइट साइड पे ये एक सेगमेंट का पिक्चर है जिसमें एक कुछ बहुत सारे ब्रांचेस निकले हुए हैं, तकरीबन तेरह या उससे अधिक ब्रांचेस इसमें निकले हुए रहते हैं। इसके बारे में आगे दिया हुआ है, आगे देखते हैं। A gravid segment measures 20 mm long. इसका जो एक ग्रेविड सेगमेंट जिसमें बहुत सारे एग्स भरे होते हैं उसकी लंबाई तकरीबन 20 मिलीमीटर होती है और चौड़ाई 6 मिलीमीटर होती है। इसमें आपको बहुत सारे जो हैं स्टेम दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर इसका यूट्रस होता है, ओवरी भी पाई जाती हैं और बहुत सारे एग्स भी होते हैं इसमें। इसमें लगभग तेरह लेटरल स्टेम पाए जाते हैं। एक सेंट्रल स्टेम होता है, उससे कई लगभग तेरह लेटरल स्टेम निकले हुए रहते हैं। एग्स की बात करें, it is round to oval in shape. ये एग्स जो होते हैं टीनिया के सेजिनाटा के एग्स जो होते हैं वो राउंड और ओवल शेप के होते हैं। इनकी परिधि लगभग 33 से तिरालीस माइक्रोन मीटर की होती है। The embryo is surrounded by a thick brown radially striated wall. इस अंडे के अंदर जो एम्ब्रायो है वो एक खास तरह की वाल से घिरा हुआ रहता है जिसका रंग भूरा होता है और इसमें स्ट्रिएशन पाए जाते हैं, यानी कि रेखाएं पाई जाती हैं जो किस पैटर्न में होती हैं, रेडियली पैटर्न में होती हैं, यानी कि केंद्र से बाहर की तरफ जाती हुई दिखाई देती हैं। देखिए आप, है ना। The embryo contains three pairs of hooklets. इसकी एम्ब्रायो के अंदर, अंडे के अंदर जो एम्ब्रायो होता है उसमें तीन जोड़े में हुकलेट्स नजर आते हैं। देखिए एक, एक जोड़ा ये है, एक जोड़ा ये है और तीसरा जोड़ा ये है। Which can be seen by focusing the microscope up and down, जिसको हम आसानी से माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं। Clinical diseases. Generally few, very few symptoms are associated with the presence of Taenia saginata. Taenia saginata से ग्रसित व्यक्ति में बहुत ही कम संक्रमण, बहुत ही कम लक्षण उभर कर आते हैं। The symptoms may include weight loss, और जिसके अंतर्गत जो सिम्टम्स आते हैं वो है वजन का कम होना, भूख का कम लगना, दस्त का होना और आंतों में अवरुद्ध हो जाना, अवरुद्ध हो जाना, आंतों का अवरुद्ध हो जाना। क्योंकि अगर यहाँ पर सिर्फ एक ही वर्म है तो ठीक है, लेकिन बहुत सारे अगर वर्म हो जाते हैं तो यहाँ पर बोलस को आने जाने के लिए जगह ही नहीं मिलती, जिसके कारण ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। एंड ओकेजनली अपेंडिसाइटिस, और कभी-कभी ये बड़ी आंत के हिस्से में अगर ये टीनिया saginata चला गया तो अपेंडिसाइटिस भी होने की संभावना होती है। अपेंडिक्स जो है सीकम के, सीकम में पाया जाने वाला इलियोसिकल वाल्व के दो सेंटीमीटर नीचे पाया जाने वाला एक ऐसा वर्म लाइक स्ट्रक्चर है जो कि रूडिमेंट्री होता है हमारे शरीर में, जो पहले ज़माने में पहले सेलुलोज का पाचन करता था। अभी हम उसका यूज़ नहीं करते क्योंकि कच्ची सब्जियां, छाल वगैरह, पेड़ के छाल वगैरह हम नहीं खाते, सेलुलोज का डाइजेशन का काम नहीं होता है। तो वो एक रूडिमेंट्री ऑर्गन है, अवशेषी अंग है। अगर वो ये, ये जो वर्म है वहाँ पर अगर चला जाता है तो वहाँ पर अपेंडिसाइटिस यानी कि उस भाग में संक्रमण और सूजन होने की संभावना रहती है। ये जो पिक्चर अगर हम देखें इस तरह से जो एंडोस्कोपी के जरिए से, तो आंतों के अंदर इस तरह से वो वर्म जो है चिपका हुआ रहता है। आइए देखते हैं लेबोरेटरी डायग्नोसिस के बारे में। Laboratory diagnosis of Taenia saginata infection is by, हम किस तरह से लेबोरेटरी में इसकी खोज कर सकते हैं। सबसे पहले हम संक्रमित व्यक्ति में अगर ये सब सारे सिम्टम्स आ रहे हैं कि भाई उसको भूख लग रही, भूख कम लग रही है, उसको वजन बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन आ गया है, तो हम उसका स्टूल टेस्ट करते हैं। तो स्टूल टेस्ट करने पर हमको उसमें सेगमेंट दिखाई दे जाते हैं और एक्स भी दिखाई दे जाते हैं। Detection and identification of gravid segment and scolex of T saginata in faeces. और फीसेस में ही हम जो है ग्रेविड सेगमेंट और टीनिया सेजिनाटा के स्कोलेक्स को देखकर यह पहचान सकते हैं कि ये Taenia solium है कि सेजिनाटा। अभी हम पढ़ रहे हैं Taenia saginata, तो देखिए यहाँ पर फर्क देने देख, देखते हैं हम। Taenia saginata में जैसे कि मैंने बताया कि इसके स्कोलेक्स में सिर्फ चार सकर्स हमको दिखाई देंगे, इसमें हुकलेट्स नहीं है। लेकिन अगर Taenia solium की बात की जाए तो इसमें चार सकर्स के अलावा इसमें बीच में एक और हुकलेट्स पाया जाता है। ओके, यही फर्क है इसका, इसका और इसमें दोनों में। बाकी अगर अंडों से पहचान करने की, करने का प्रयास करेंगे तो नहीं हो पाएगा, दोनों के अंडे बिल्कुल समान होते हैं। सिर्फ एडल्ट वर्म के जरिए से ही हम पहचान सकते हैं कि ये Taenia solium है या Taenia saginata है। टेक्निक के किस प्रकार से हम जो है इसको आइडेंटिफाई करेंगे। सबसे पहला माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन ऑफ स्टूल। सबसे पहले हमको स्टूल को माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करना है। सलाइन और आयोडीन से उसको हम डाइल्यूट करेंगे स्टूल को, उसको फिर उसके बाद देख सकते हैं। सेंट्रीफ्यूज करके, कॉन्सेंट्रेट करके भी हम उसको माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। और दूसरा है microscopic examination of a gravid segment. Stool में मिलने वाला जो ग्रेविड सेगमेंट है उसके, उसको भी माइक्रोस्कोपी से देख, देखकर हम उसके बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। The segment should be examined microscopically for uterus with more than thirteen main lateral branches. हम उसके सेगमेंट में जांचेंगे तो हमको समझ में आएगा उसका यूट्रस जो है वो ये सेंट्रल जो सेगमेंट, सेंट्रल जो लाइन जैसी दिख रही है स्टेम जो दिख रहा है इसमें से हमको लगभग तेरह लेटरल ब्रांचेस निकली हुई दिखाई देंगी। यही इसकी पहचान होती है। इस ब्रांचेस की जो डायमीटर होती है वो तकरीबन 6 एम mm की होती है, लंबाई जो है 20 एम mm की होती है। Identification of scolex if it is detected in faeces the scolex of Taenia saginata has no hooklets. जैसा कि मैंने पहले बताया कि अगर ये टीनिया सेजिनाटा हुआ तो सिर्फ चार सकर दिखाई जाएंगे देंगे इसमें, और इसमें जो है हुकलेट्स नहीं पाया जाएगा। लेकिन अगर Taenia solium हुआ तो उसमें हमको हुकलेट्स दिखाई देगा। अब आइए बात करते हैं हम लोग Taenia solium की, पोर्क वर्म की, पोर्क टेपवर्म की। सबसे पहले देखते हैं distribution. It is world wide. इसके कारण होने वाला संक्रमण पूरी दुनिया में होता है। But it is less common, परंतु यह जो है Taenia saginata की तुलना में कम प्रसारित होता है, क्योंकि कैटल ग्रुप के जानवर जैसे कि बैल, भैंस, गाय को ज़्यादा खाते हैं, सुअर के मांस को कम खाया जाता है। आइए बात करते हैं लाइफ साइकिल की। The life cycle of Taenia solium is similar to that of Taenia saginata. Taenia solium का लाइफ साइकिल, जीवन चक्र Taenia saginata के समान ही होता है, except that the infection is caused by eating insufficiently cooked pork instead of beef. परंतु यह संक्रमण जो है बीफ की जगह पर, यानी कि कैटल ग्रुप के जंतु गाय, भैंस, बैल की जगह पर सुअर के अधपके मांस को खाने के कारण होता है। आफ्टर इंजेशन, निगलने के बाद, the larva emerge from the meat. The head invaginates in the small intestine and attach to the mucosa. इस संक्रमित मांस को खाने के बाद इसमें पाए जाने वाले जो लार्वा हैं, मांस में उपस्थित जो लार्वा हैं, वो मनुष्य के पेट में जाते हैं और उसी प्रकार जिस प्रकार से Taenia saginata का जो लार्वा है म्यूकोसा से अटैच हो जाता है, उसी प्रकार से इसके लार्वा भी म्यूकोसा से अटैच हो जाते हैं अपने सकर्स और हुक की मदद से, क्योंकि Taenia solium के पास हुकलेट्स भी हैं। इस हुकलेट्स के बारे में ब्रीफली हम जानकारी आगे लेंगे। इन अबाउट थ्री मंथ्स और तीन महीनों के बाद it grows into an adult worm, और वह लार्वा जो है वयस्क रूप धारण कर लेता है, एडल्ट हो जाता है। और एडल्ट फॉर्म में उसकी लंबाई तकरीबन दो से सात मीटर होती है। ये Taenia saginata से थोड़ा छोटा है। Taenia saginata जहां 25 मीटर था, यहाँ पर ये जो है दो से सात मीटर ही होता है। The life span is about 25 years, और ये किसी संक्रमित मनुष्य के पेट में चिपके हुए 25 साल बिता भी सकता है। When mature the eggs passes out in the chain of segment. जब ये परिपक्व होता है, इसके सेगमेंट जो है ग्रेविड हो जाते हैं, तब जो है इसके सेगमेंट जो है चेन के रूप में स्टूल के माध्यम से पास आउट होते हैं। And are ingested by pigs, और जिस स्टूल को किसी सुअर के द्वारा खा लिया जाता है। इन द पिग, और फिर पिग में the embryos enter the muscles where they are encysted till eaten by man, और पिग के शरीर में वो सेगमेंट चले जाते हैं और वहाँ पर इंसिस्टेड हो जाते हैं उस पिग की मांसपेशियों में जब तक कि उसको खा लिया नहीं जाता। किसको? सुअर के मांस को। तब तक वो सुअर के मसल्स में ही मौजूद रहते हैं। आइए हाँ इसको देखते हैं लाइफ साइकिल को। इसमें और भी कुछ है। लाइफ साइकिल से पहले इसमें और देख लेते हैं। यह है cysticercus of Taenia solium in man. Cysticercus किस प्रकार से मनुष्य को प्रभावित करता है? अगर ये आंतों में नहीं चिपका हुआ है तब जो है इसका जो है दूसरा रूप जो है मांसपेशियों तक चला जाता है। ये देखते हैं, sometimes after hatching the release embryos penetrate the intestinal wall. कभी-कभी जो जब मनुष्य जो है संक्रमित सुअर के मांस को खा रहा होता है तब जो है अंडे में से बहुत सारे जो एम्ब्रायोज हैं वो आंतों की दीवार को छिद्रित करते हुए रक्त में चले जाते हैं और रक्त के माध्यम से शरीर के सभी हिस्से में फैल जाते हैं। और जैसा कि हम जानते हैं रक्त शरीर के सभी हिस्सों में बहता है। अब रक्त के साथ वो छोटे-छोटे एम्ब्रायो जो हैं मांसपेशियों में, मस्तिष्क में और आंख में भी चला जाता है। और यहाँ पर वो एक फीता कृमि के रूप में न दिखाई देकर सिस्टी सरकाई का रूप ले लेता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर ये इसकी लंबाई जो है इस पोर्क वर्म की, इसकी लंबाई सात मीटर नहीं है, कितना छोटा-छोटा है ये। तो इस रूप को, इसके Taenia solium के इस फॉर्म को, इस फॉर्म को हम सिस्टी सरकाई कहते हैं। Each cysticercus is an ovoid, प्रत्येक सिस्टी सर्कस जो है अंडाकार होता है। देखिए इसका एक भाग अंडाकार होता है, मिल्की वाइट और दूध के समान सफेद दिखाई देता है। मिल्की वाइट ब्लैडर, इसमें एक ब्लैडर पाया जाता है, एक फूली हुई संरचना जिसको बोला जा रहा है ब्लैडर, जो सफेद रंग की होती है। With the head invaginated into the bladder, और कभी-कभी ये भी देखा जाता है कि इसका हेड जो है इसके ब्लैडर में ही इनविजिनेट रहता है, धंसा हुआ रहता है। यहाँ आप देख सकते हैं इस पिक्चर को।
It measures five into ten micrometer, जिसकी परिधि पाँच से दस माइक्रोमीटर की होती है। It may become calcified later, जो कि शरीर के मांसपेशियों में रहते हुए कभी-कभी कैल्सिफाइड भी हो जाता है। इसके चारों तरफ कैल्शियम का जमाव भी हो जाता है। Cysticercus can also form due to regurgitation of gravid segment. Cysticercus जो है ये प्रोड्यूस करता है सिस्टिसर्कोसिस। तो कभी-कभी ये भी होता है कि ग्रेविड सेगमेंट जो अभी किसी संक्रमित व्यक्ति के मान आंतों में मौजूद है, वो हो सकता है रिगर्गिटेट करने के दौरान मुंह में आ जाए और उसको फिर से निगला जाए और फिर से वो ग्रेविड सेगमेंट से निकलने वाले एम्ब्रायो आंत की दीवार को पेनिट्रेट करते हुए ब्लड में चले जाएं और मसल्स तक पहुंच जाएं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, आंख में भी वो पहुंच जाता है ब्लड के माध्यम से। मसल्स में भी आप देख सकते हैं इसको मिल्की वाइट कलर के ये जो है सिस्टिसर्कस मौजूद है यहाँ पर, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी है। ये जो सबसे ऊपर वाला पिक्चर है, यहाँ पर सिस्टिसर्काई को अलग से निकाल कर बताया गया है। ये मसल्स में अभी नहीं है, यहाँ पर मसल्स में है, इस तरह से पाए जाते हैं। लाइफ साइकिल इसकी भी समान होती है Taenia saginata के समान। संक्रमित सुअर के मांस को जब कोई व्यक्ति खाता है जिसके मांस में पहले से मौजूद होते हैं सिस्टिसर्काई, जब उसको कोई मनुष्य खाता है, human acquire Taenia solium infected by ingested raw और uncooked pig dog meat with cysticerci, तब जो है मनुष्य की आंतों में जाने के बाद ये सिस्टिसर्काई जो है अपने सकर्स और हुकलेट के माध्यम से आंतों की म्यूकोसा पर चिपक जाते हैं और धीरे धीरे बड़े होते हैं और दो से सात मीटर तक लंबे हो जाते हैं। परिपक्व होने के बाद इनके ग्रेविड सेगमेंट्स प्रोग्लोटिड्स जो है मल के साथ बाहर निकलते हैं। अब मल के साथ बाहर निकलने के दौरान अगर इस व्यक्ति के द्वारा मल को त्याग किया जाता है किसी ग्राउंड पे, तब वहाँ से उगने वाली सब्जियों के माध्यम से फिर से कोई मनुष्य क्या क्या होता है, सिस्टिसर्कोसिस का शिकार हो जाता है, या फिर उस ग्राउंड से मल को किसी सुअर के द्वारा खाने के बाद कोई सुअर संक्रमित हो जाता है। अगर किसी मनुष्य ने ऐसे आ, ऐसी हरी सब्जियां लाई हैं और बिना धोए उसको खा ली हैं जिसमें से पहले से ही आ, उसमें जो है इन्फेक्टेड सेगमेंट्स, उस वर्म के सेगमेंट्स मौजूद हैं, उसको खा लेने के बाद इसको सिस्टोसर्कोसिस हो जाएगा। अगर उस ग्राउंड में से किसी सुअर के द्वारा जो है आ, उस स्टूल को खा लिया जाता है तो सेगमेंट्स जो है सुअर के मसल्स तक पहुंच जाएंगे, ब्लड सर्कुलेशन, इंटेस्टाइन और ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू, और वो सुअर भी संक्रमित हो जाएगा। और उस सुअर को अगर फिर से कोई व्यक्ति खाता है तो फिर जो है ये बीमारी फिर से किसी नए व्यक्ति में हो जाती।
मॉर्फोलॉजी देखते हैं Taenia solium की। The mature adult worm is two to seven metres. कोई Taenia solium की लंबाई तकरीबन किसी एडल्ट फॉर्म में दो से सात मीटर तक होती है और जिसमें तकरीबन 800 से 1000 तक सेगमेंट हो सकते हैं। ये इसका सिर है जिसको स्कॉलेक्स कहते हैं, ये नेक है, और उसके बाद जो है इमेच्योर सेगमेंट आते हैं, उसके बाद जो है मैच्योर सेगमेंट, ये ग्रेविड प्रोग्लोटिड्स हैं यानी कि गर्भित सेगमेंट हैं जिसमें बहुत सारे अंडे भरे हुए रहते हैं, और ये इसका पीछे का भाग है जो टूट टूट कर स्टूल के साथ बाहर निकलता है। The globular scolex, अब बात करें हम उसके सिर की, Taenia solium के सिर की, तो इसका सिर जो होता है तकरीबन एक एम एम की परिधि का होता है, एक एम एम के डायमीटर का होता है, जिसमें चार कप शेप के सकर्स पाए जाते हैं और इसके बीच में जिसको हम आ, सकर्स के बीच में जिस भाग को हम रोस्टेलम या माउथ कहते हैं, है ना, रोस्टेलम या माउथ कहते हैं, उसमें जो है आ, डबल रो में हुकलेट्स पाए जाते हैं। आप देख सकते हैं इसके रोस्टेलम के चारों तरफ जो है स्मॉल हुक्स पाए जाते हैं, कांटेदार हुक्स, जो कि इस Taenia solium को आंतों से जुड़े रहने में मदद करती है। अगर इस हुक्स को अलग से हम यहाँ पर चित्र के द्वारा देखें तो इसमें ब्लेड भी रहता है और बहुत सारे इसमें छोटे-छोटे पार्ट्स भी लगे रहते हैं। ये जो है electron micro electron electron microscopic structure है, यहाँ पर आप देख सकते हैं चार सकर्स, बीच में हुकलेट्स हैं, जिसमें ये हुकलेट्स है, ये जो है पूरा बीच वाला भाग रोस्टेलम कहलाता है। यहाँ पर भी वही है, रोस्टेलम के चारों तरफ आप हुकलेट्स देख सकते हैं डबल रो में। पहला रो ऊपर की तरफ होता है, नीचे की तरफ दूसरा रो होता है। डबल रो में ऊपर एक तरफ, ऊपर की तरफ एक जो है इसमें ब्लेड्स लगे रहते हैं, उसके बाद नीचे रो में दूसरे हुकलेट्स दूसरे रो में पाए जाते हैं। The mature segment is greyish blue. इसका जो मैच्योर सेगमेंट होता है जो स्टूल के साथ निकलता है वो ग्रेइश ब्लू कलर का होता है, जिसकी लंबाई तकरीबन 12 मिलीमीटर और चौड़ाई 6 मिलीमीटर की होती है। इसका यूट्रस जो है, ये यूट्रस, ये बीच का भाग जो होता है, ये बीच का जो स्टेम होता है वो यूट्रस कहलाता है। वो यूट्रस एक सेंट्रल स्टेम के रूप में पाया जाता है, जिससे लगभग 13 या उससे भी कम दाएं और बाएं तरफ ब्रांचेस निकले हुए रहते हैं।
अंडे की बात करें इसके तो इसका एग जो है Taenia saginata के बिल्कुल समान ही होता है, जिससे भी हमने, मैंने कुछ देर पहले आप लोग को बताया। Clinical diseases, the solium infection can be lead to two types of disease. ये टू टाइप, दो तरह की बीमारी उत्पन्न करता है। अब वो डिपेंड करता है कि वो किस स्थान पर है। अगर वो पोर्क वर्म इंटेस्टाइन में है तो Taenia saginata के समान उसमें भी लॉस ऑफ एपेटाइट होगा, डायरिया होगा, कमजोरी आएगी और इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है। लेकिन अगर ये मसल्स में है, ब्रेन में है, आई में है, तो दूसरे तरह के सिम्टम्स आते हैं। अगर ये एडल्ट वर्म जो है इंटेस्टाइन में है तो ज़्यादा परेशानी नहीं होती, लेकिन अगर ये इसका जो दूसरा रूप है जिसको सिस्टी सर्कस बोलते हैं, अगर ये मसल्स तक पहुंच गया है तब जो है दूसरी तरह की परेशानी आती है। जैसे कि ये अगर मांसपेशियों में पहुंच गया है तो मसल्स पेन रहेंगे, स्वेलिंग रहेगी, इन्फ्लामेशन रहेगा। ब्रेन में पहुंचेगा तो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स पैदा होंगे, और आंख में पहुंचेगा तो हो सकता है ब्लाइंडनेस हो जाए। आंख की रेटिना अगर ख़राब हो जाती है तो ब्लाइंडनेस हो सकता है। उस कंडीशन को हम सिस्टिसर्कोसिस कहते हैं, यानी कि सिस्टिसर्कस के कारण ग्रसित मनुष्य को सिस्टिसर्कोसिस कहते हैं। The cysticercosis caused by a larval stage can lead to symptoms depending on its site और the tissue involved. The site commonly affected are muscles, brain और आई। लेबोरेटरी डायग्नोसिस किस प्रकार से इसको डिटेक्ट कर सकते हैं हम? सबसे पहले हम स्टूल टेस्ट करेंगे, उसमें एक्स के रूप में ये दिखाई दे सकते हैं। फीसेस में ही हम इसके ग्रेड, ग्रेविड सेगमेंट की जांच कर सकते हैं। Microscopic examination of cysticercus after its removal by surgery, और शरीर के किसी हिस्से से जैसे कि मसल से, ब्रेन से और दूसरी जगह से इसको निकाल कर हम इसकी सर्जरी के से निकाल कर हम इसकी बायोप्सी करके भी हम माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कर सकते हैं। और सीरो डायग्नोसिस का भी इस्तेमाल करके सीरो सिस्टोसर्कोसिस का डायग्नोस कर सकते हैं। टेक्निक में देखते हैं पहले, तो सबसे पहले हम वेट माउंट बनाकर नॉर्मल सलाइन से डाइल्यूट करेंगे स्टूल को, वेट माउंट बनाएंगे, माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। और उसको अगर हम उसको सेंट्रीफ्यूज कर देते हैं टेस्ट ट्यूब में लेके, नॉर्मल सलाइन के साथ स्टूल को सेंट्रीफ्यूज कर देंगे, और जो नीचे का जो पोर्शन जो प्रेसिपिटेट हो चुका है उसका भी एग्जामिनेशन हम माइक्रोस्कोप से कर सकते हैं। ग्रेविड सेगमेंट का हमको एग्जामिनेशन करना है, तो ग्रेविड सेगमेंट जो होता है Taenia saginata की तुलना में Taenia solium में बहुत छोटा होता है। And the uterus has less than thirteen lateral branches, और यूट्रस में तेरह से कम ब्रांचेस, लेटरल ब्रांचेस तेरह से कम निकले हुए होते हैं।
और इसको जैसे कि ये फिल्म मैंने दिखाई है आपको, ये जो ये वाले पिक्चर है, इसमें ये सीटी स्कैन का पिक्चर है जिसमें सिस्टिसर्कोसिस हमको साफ दिखाई दे रहा है। इसमें ब्रेन तक पहुंच गया तो हमको सीटी स्कैन में, एक्सरे में आसानी से ये देखे जा सकते हैं। वही है अगले नंबर पे है कि संक्रमित स्थान का एक्सरे सीटी स्कैन के द्वारा भी हम इसको डायग्नोस कर सकते हैं। और है लास्ट है sero diagnostic. It may be helpful in some cases. कुछ केसेस में सीरो डायग्नोस्टिक यानी कि सीरम में इसके एंटीबॉडी को डिटेक्ट करना सहायतापूर्वक हो सकता है, सहायता दे सकता है हमको। But generally there may be cross activity reactivity with other antigens, specially that of Echinococcus granulosus. परंतु in some cases but generally there may be cross reactivity with other antigens, परंतु ये कभी-कभी जो है दूसरे एंटीजन के साथ क्रॉस रिएक्ट कर जाता है, मुख्य रूप से इचिनोकोकस ग्रेनुलोसस से। तब थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है हमको सीरम में एंटीबॉडी को डिटेक्ट करने में। लेकिन ऊपर जितने भी एग्जामिनेशन है, मुख्यतः स्टूल टेस्ट, अगर हम कंप्लीट स्टूल टेस्ट करते हैं तो और माइक्रोस्कोपिक अंडर माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो हमको पूरा का पूरा कंफर्म हो जाता है कि ये Taenia solium है या Taenia saginata है। अगर ये सिस्टिसर्कस रूप मसल्स, ब्रेन या आई में मौजूद है तो सीटी स्कैन के जरिए से या बायोप्सी की मदद से हम इसको डिटेक्ट कर सकते हैं। It is all about the Taenia solium and Taenia saginata. Thank you.